हाँ, हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, आज सॉल्यूशन का मैं आपको अगला क्लास लेने जा रहा हूँ। पिछले क्लास में यानी ट्वेंटी सिक्स्थ लेक्चर में आप पढ़े थे कि DEPRESSION in FREEZING point क्या होता है, DEPRESSION in FREEZING point। तो बस DEPRESSION in FREEZING point में आप देखे थे एक DEPRESSION constant, molal DEPRESSION constant, या जिसका नाम था cryoscopic constant। तो cryoscopic या कांस्टेंट या मोलल DEPRESSION constant को जो है का latent heat of fusion से क्या रिलेशन है, ये जो है हम लोग देखने जा रहे हैं latent heat of fusion से। तो मोलल DEPRESSION constant यानी cryoscopic constant का latent heat of fusion से रिलेशन मैं आपको बताने जा रहा हूँ, ठीक है। Kf is equal to R T F square by thousand L F, ये थर्मोडायनेमिक रिलेशन है। ऐसा रिलेशन हम लोग एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में भी पढ़े थे। उसी तरह मोलल DEPRESSION constant या cryoscopic constant is equal to R T F square by thousand L F, ये थाउजेंड ग्राम ऑफ सॉल्वेंट के लिए है। कोई भी सॉल्वेंट जो है एक स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक्स रखता है, उसकी कैरेक्टरिस्टिक को डिनोट करता है Kf। किसी भी सॉल्वेंट का ये कैरेक्टरिस्टिक है। और आर तो समझ ही रहे हो कि यूनिवर्सल गैस कांस्टेंट है, और टी एफ क्या है, टी एफ आपका है फ्रीजिंग टेम्परेचर है, जो केल्विन स्केल में ही हरदम रखना होगा। और L F latent heat of fusion है जो आप जानते हो। तो आर का वैल्यू अगर आप पॉइंट जीरो जीरो टू रख दें तो ये निकल जाएगा, ठीक। इस तरह ये क्वेश्चन बन जाता है। हम लोग जो है पढ़े हुए हैं एक्चुअली पिछले लेक्चर नंबर 26 में एक फार्मूला, और वो फार्मूला क्या पढ़े थे कि delta T F is equal to Kf into molality, ठीक है। ये फार्मूला आप पढ़े थे लेक्चर नंबर 26 में। Kf हो गया आपका यही लेटेंट हीट ऑफ, ये सॉरी ये मोलल, DEPRESSION constant, और एम हो गई मोलालिटी, ठीक। तो ये रिलेशन आप पढ़े थे पिछले क्लास में, पिछले लेक्चर में। इस लेक्चर को में जो है इस पर एक क्वेश्चन देख लीजिए।
और ये भी आप पहले से जानते हैं कि डेल्टा टी एफ क्या है। डेल्टा टी एफ क्या है भाई? तो डेल्टा टी एफ है depression in freezing point, depression in freezing point, freezing point का DEPRESSION है। तो FREEZING point का जो DEPRESSION है डेल्टा टी एफ, ये किस तरह की प्रॉपर्टी है? ये कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है? नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर डिपेंड करती है। तो पार्टिकलों के नंबर का खतरा ये होता है कि कहीं आप आयनिक कंपाउंड ले लीजिएगा, कोई आयनिक मॉलिक्यूल ले लीजिएगा, तो पानी में जाके टूट जाता है और पार्टिकल का नंबर बढ़ जाता है। जैसे नमक लीजिएगा एन ए सी एल, तो एन ए सी एल भाई क्या होता है? एन ए सी एल अगर आप लेते हो तो एन ए सी एल दो पार्टिकल में टूट जाएगा, एक पार्टिकल एन ए प्लस, एक पार्टिकल सी एल माइनस, तो ये दो पार्टिकल में टूट जाता है। आप लोगे एक एन ए सी एल और पार्टिकल हो जाएगी दो, तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डबल हो जाता है। तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी उसी हिसाब से यहाँ आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा रहा है। Kf का वैल्यू दे दिया गया है, Kf का वैल्यू 4.0 दे रहा है, Kf का वैल्यू, और मोलालिटी भी दिया जा रहा है। मोल पर केजी का मतलब मोलालिटी हुआ, यूनिट से समझिए। मोलालिटी किसे कहते हैं? एक केजी सोलवेंट में प्रेजेंट मोल के नंबर को मोलालिटी कहते हैं। तो मोलालिटी भी दे दिया, मोलालिटी दे दिया आपका कितना 0.03, और Kf दे दिया कितना आपका 4.0। तब तो आपको आसान हो गया भैया, ये फॉर्मूला पे दोनों रख दोगे निकल जाएगा। और जो है इसको direct delta T F is equal to बच्चे Kf इंटू एम, Kf का वैल्यू रखते हैं 4 और एम का वैल्यू, अ, रखते हैं 0.03 और इनका आ जाता है 0.12, और इसमें मार के पतली गली ले लेते हैं और बच्चे भीतर चल जाते हैं, गलत हो जाता है। ये गलत हो गया आपका 0.12 हो गया ना, ये गलत हो गया। यही इसी के लिए ये क्वेश्चन पूछा गया जेईई मेन 2019 में। इसी गलती को करने के लिए बच्चों से ये क्वेश्चन पूछा गया है कि बच्चे यही गलती करें जो गलती आपको दिखाया गया है बोर्ड पर। इस गलती को करने के लिए ये क्वेश्चन पूछा गया। इतना आसान क्वेश्चन तो दिख ही ना रहा है। तो बच्चे ये गलती कर जाते हैं, बहुत सारे बच्चे कर जाते हैं, लेकिन आप ये गलती नहीं करोगे, है ना। आप ये गलती नहीं करोगे। आप जानते हो कि डेल्टा टी एफ एक कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पार्टिकल के नंबर पर भी डिपेंड करती है। ये तो हो ही गया, ये पार्टिकल के नंबर पर भी डिपेंड करती है। तो के टू एस ओ फोर कितनी पार्टिकल में टूटती है उससे मल्टीप्लाई कर दोगे, टू के प्लस S O four minus two, एक पार्टिकल ये हुई और दो पार्टिकल ऐसी हुई, दो पार्टिकल के प्लस की हुई और एक पार्टिकल एस ओ फोर की हुई। तो एस ओ फोर की एक पार्टिकल और दो पार्टिकल इसकी, दोनों पार्टिकल मिला दीजिए तो कितनी पार्टिकल हो गई, थ्री। तो इसमें आप अगर थ्री से मल्टीप्लाई करके चलो तो तुम्हारा आंसर सही आ जाएगा, थ्री से मल्टीप्लाई, तब यहाँ आ जाएगा आपका कितना, point three six, point three six, और तब आंसर मारोगे ये, और ये हो गया करेक्ट। ये क्या हो गया आपका करेक्ट। तो ये आपसे पूछा जा रहा था, इस बारीकी को पूछा जा रहा था कि आप जो है इस बारीकी को ध्यान देते हो या नहीं। तो टोटल जो आ रहा है सही है, लेकिन अगर टूटने वाला सामान रहेगा तो उसमें पार्टिकल का नंबर जितना होगा उससे आप मल्टीप्लाई करोगे तब तुम्हारा आंसर मिलेगा सही। तो पार्टिकल का नंबर थ्री था, तो पार्टिकल आप देख रहे हो ना, के प्लस की पार्टिकलों का नंबर टू और एस ओ फोर के पार्टिकलों का नंबर वन, तो वन और टू कितनी पार्टिकल हुई, थ्री। थ्री पार्टिकल से यहाँ मल्टीप्लाई कर दिए, बस आपका ये आंसर सही आ जाएगा। तो जो होना है उसमें आप पार्टिकल के नंबर से मल्टीप्लाई कर दो तो तुम्हारा सही आंसर आ जाता है। यही इसकी विशेषता है। तो सही आंसर लाने के लिए आप इस बात का ख्याल रखोगे कि जो है ये हम पार्टिकल का नंबर ध्यान दें, आयनिक कंपाउंड होगा तो इस पर ध्यान देना होगा आपको, समझ गए? ठीक। अब देखिए एक रिलेशन और, relation between delta T F and delta P by P two naught. Delta T F यानी कि DEPRESSION in FREEZING point और ये relative lowering of vapour pressure. ऐसा रिलेशन आप पहले भी देख चुके हो, अ, एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट में, वहाँ डेल्टा टी बी था, डेल्टा टी बी और delta P by P two naught में रिलेशन, तो वही सेम रिलेशन यहाँ भी है। Delta P by P two naught X one होता है, आप जानते हो, और X one equal to N one by N one plus N two. अगर solution very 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 dilute हो जाए तो वेरी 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 डाइल्यूट हो जाए तो N one is very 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 less than N two, और in that case N one will be neglected from the denominator, and when N one will be neglected then delta P by P two naught is equal to N one by N two.
N one by N two. और वैसी स्थिति में आपको N one by N two is equal to delta P by P two naught मिल गया। अब आप कोशिश कीजिए कि डेल्टा टी एफ के फॉर्मूला में हम एन वन और एन टू ला दें। इस फार्मूला में delta T F is equal to K F W one by M one thousand by W two, इस फार्मूला में हम ला दें। क्या ला दें? N one by N two ला दें। तो W one by M one को तो एन वन लिखते ही हैं, weight of solute by molecular weight of solute को हम लोग क्या लिखते हैं? एन वन लिखते हैं। तो इसको एन वन लिख दीजिए, इसको एन वन लिख दिए। अब डब्ल्यू टू नीचे जो रहा इसको एन टू बनाइए। तो इसको एन टू बनाने के लिए क्या कीजिएगा? इसको एन टू बनाने के लिए मोलेकुलर वेट से डिवाइड होना चाहिए, एम टू से डिवाइड कर दीजिए। तो W two by M two को एन टू लिख सकते हैं, लेकिन जब डिवाइड किए हैं एम टू से तो आपको मल्टीप्लाई भी एम टू से क्या करना होगा, एम टू से करना होगा, तो आप मल्टीप्लाई भी कर दीजिए, हो गया तो बन जाएगा। यही काम हम यहाँ किए हैं, देख लीजिए, एम टू से डिवाइड, एम टू से मल्टीप्लाई, ठीक है। और अब एम टू से डिवाइड हुआ तो ये हो गया आपका एन टू। अब N one by N two के जगह आप पुट कर दीजिए, क्या पुट करिएगा N one by N two के जगह? Delta P by P two naught, delta P by P two naught आप पुट कीजिएगा। इस तरह delta T F is equal to K F into thousand by M two, thousand by M two into delta P by P two naught. इस तरह आपका फार्मूला हो गया, ये रिलेशन डिराइव हो गया। डेल्टा टी एफ और delta P by P two naught के बीच एक रिलेशन डिराइव हो गया, रिलेशन मिल गया और ये हम लोग देख लिए। इसी तरह एक और रिलेशन हम लोग पढ़ेंगे डेल्टा टी एफ का पाई से। डेल्टा टी एफ का किससे पढ़ेंगे? पाई से रिलेशन पढ़ेंगे, यानी osmotic pressure से रिलेशन पढ़ेंगे अब हम लोग, ठीक है ना। ये osmotic pressure से डेल्टा टी एफ का क्या रिलेशन होगा, ठीक। देखिए अब ये रिलेशन आप देखिए, हम्म, देखिए relation between delta T F and pi osmotic pressure. आप लोग osmotic pressure टॉपिक में pi V equal to N one S T पढ़े थे ये फार्मूला। अब जो है एस टी आपको इधर आ जाएगा और भी इधर आ जाएगा, तो pi by S T is equal to N one by क्या हो जाएगा, भी। अब एन वन बाई भी कोशिश कीजिए ना कि आपके डेल्टा टी एफ वाले इक्वेशन में आ जाए, यानी कि depression in freezing point वाले इक्वेशन में एन वन बाई भी आ जाए, और जैसे ही एन वन बाई भी आए ये पाई बाई एस टी आप पुट कर दीजिए बस। जैसे ही एन वन बाई भी आएगा तो आप उसके जगह पर pi by S T put कर दीजिएगा। यही काम करना है बस।
तो अब आप कोशिश यही कीजिए कि एन वन बाई वी ला दें। तो आपको डेल्टा टी एफ वाला जो फार्मूला है, delta T F equal to K F W one by M one thousand by W two, इसको एन वन बाई वी लाना है। तो ये तो एन वन ऑलरेडी है ही, W one by M one को क्या कहते हैं अपन लोग, एन वन बोलते हैं। Weight by molecular weight equal to number of moles of solute, तो number of moles of solute N one हो गया। अब नीचे डब्ल्यू टू है, डब्ल्यू टू का मतलब वेट ऑफ सॉल्वेंट है। अगर सॉल्यूशन वेरी वेरी डाइल्यूट होता है, अगर सॉल्यूशन क्या है वेरी वेरी डाइल्यूट, मतलब बहुत डाइल्यूट है, बहुत फीका है, तो वैसे में उसकी डेंसिटी वन के बहुत नज़दीक, यानी कि very near towards the density of solvent, solvent के डेंसिटी के टुवार्ड्स होगी। तो उस स्थिति में डब्ल्यू टू क्या हो जाएगा, volume of solvent into density of solution, ठीक है। तो उन दोनों को मल्टीप्लाई कर देंगे। तो डब्ल्यू टू के जगह क्या पुट कर सकते हैं, volume into density, volume into density हमने रख लिया। अब हम लोग एन वन बाई वी मेरे को मिल गया, देखिए तो एन वन बाई वी आपको मिला कि नहीं मिला, मिल गया ना, एन वन बाई वी आपको मिल गया। ये एन वन बाई वी की जगह पर आप क्या पुट कर सकते हैं, तो एन वन बाई वी की जगह पे यही तो आपसे कह रहे थे कि एन वन बाई वी ला दीजिए, उसके जगह पर आप pi by S T put कर सकते हैं। तो एन वन बाई वी के जगह अगर आप pi by S T put कर सकते हैं तो पाई और डेल्टा टी एफ में रिलेशन मिला ना। आप एन वन बाई वी के जगह पर देखिए, एन वन बाई वी के जगह पर pi by S T put किए तो पाई और डेल्टा टी एफ में तो आपको रिलेशन मिल गया। तो delta T F equal to K F into thousand by D into pi by S T, तो पाई और जो है डेल्टा टी एफ में आपको रिलेशन मिल गया, osmotic pressure और DEPRESSION in FREEZING point में रिलेशन मिल गया, ठीक है। पाई और इसी को हम लोग ऐसे कर सकते हैं, डेल्टा टी एफ को यहीं छोड़ दें, थाउजेंड और के एफ को नीचे ले आ दें, तो delta T F by thousand K F is equal to pi by D S T. ये एक रिलेशन हो गया और ये रिलेशन हमारा सामने आ गया, ठीक है। ये relation pi by D S T delta T F equal to thousand K F is equal to pi by D S T, ये रिलेशन आपका है। इस पे न्यूमेरिकल बनाएंगे आप।
देखिए DEPRESSION in FREEZING point से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम्स 2019 जेईई में पूछे गए थे। यहाँ देखिए, ये FREEZING point of a 4% aqueous solution of X, मान लीजिए एक ये है एक्स का 4% सॉल्यूशन एक्स, और यहाँ है आपको फोर पर ट्वेल्व परसेंट वाई का सॉल्यूशन, ठीक। एक्स का equal to the FREEZING point of 12%, यानी कि इसका जो है, इसका जितना FREEZING point है उतना ही FREEZING point 12% वाले का है। 4% वाले का जितना FREEZING point है उतना ही FREEZING point 12% वाले का है। मतलब, मतलब दोनों में पार्टिकल का नंबर बराबर है, दोनों में पार्टिकल का नंबर क्या है, बराबर है, क्योंकि FREEZING point, DEPRESSION in FREEZING point कैसी प्रॉपर्टी है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पे डिपेंड करती है, पार्टिकल के नंबर पर, यानी दोनों में पार्टिकल का नंबर इक्वल है, यानी पार्टिकल का नंबर इक्वल है तो मोल्स का नंबर इक्वल है। क्लियर हो गया? पार्टिकल्स का नंबर इक्वल है तो मोल्स का नंबर इक्वल है। If molecular weight of X is A, then molecular weight of Y is, Y का मोलेकुलर वेट निकालना है। ये ध्यान दीजिएगा। देखिए कॉन्सेप्चुअली हम आपको ऐसे ट्रिक से बता रहे हैं क्वेश्चन कि एक लाइन में क्वेश्चन बन जाए, तुरंत बन जाए, जल्दी बन जाए, ठीक। तो उस ट्रिक पर मैं बता रहा हूँ। चूँकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एग्जाम्स में समय हम लोगों के पास कम रहते हैं, तो इसलिए हम लोग कोशिश करें कि ऐसे ट्रिक से बनाएँ कि जल्दी से जल्दी मेरा क्वेश्चन सॉल्व हो। तो इसमें सबसे बड़ी, बड़ी बात है कि अगर मान लीजिए कि सॉल्यूशन में पार्टिकल टूटती नहीं है तो, और दोनों का FREEZING point क्या है, इक्वल कह रहा है। FREEZING point इक्वल का मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी इक्वल मतलब पार्टिकल का नंबर इक्वल मतलब मोल इक्वल, और एक्स का मोल जितना होगा उतना ही वाई का मोल होगा, काम खत्म। M moles of X is equal to moles of Y, बस काम खत्म, निकल गया। अब मोल्स ऑफ एक्स तो weight of X by molecular weight of X is equal to weight of Y by molecular weight of Y. इसी पर गेम खेल जाइए।
एक्स का मोलेकुलर वेट कितना कहा है, ए कहा है। एक्स वाले का मोलेकुलर वेट ए कहा है और इसका फोर परसेंट डाला है, तो एक्स वाले का फोर परसेंट, एक्स वाले का फोर परसेंट यानी फोर, आ वाई मोलेकुलर वेट उसका ए और वाई वाले का ट्वेल्व परसेंट डाला है, twelve molecular weight M Y, ये निकालना है एम वाई। ये फोर ट्वेल्व से कट गया, कितना हो गया थ्री, तो M Y is equal to क्या आ गया, M Y is equal to three A, three A में टिक मार दीजिए। ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है तो उसे ऑब्जेक्टिव की तरह ही बनाना चाहिए, ये मेरा ट्रिक है। अगर क्वेश्चन ऑब्जेक्टिव है तो उसे ऑब्जेक्टिव की तरह बनाइए, ठीक है, उसमें टाइम कम दीजिए, समय ज़्यादा लगा दीजिएगा, एकदम सब्जेक्टिव की तरह प्रोसेसिंग करके आप बनाओगे तो आपका टाइम वेस्ट होगा। टाइम वेस्ट तो करना नहीं है, एक्यूरेसी को मेंटेन करते हुए, सही चीज़ को मेंटेन करते हुए, हमें सही आंसर लगाते हुए समय की बचत करनी है, समय भी सेव करना है, टाइम सेव करना है, इट्स द मेन पॉइंट। तो you will be able to save the time by the shortcut method, by the concept. Concept जानते हो तो टाइम सेव होगा। अगर तुम जानते हो कि यहाँ कह रहा है कि x is equal to freezing point of twelve percent Y, तो भैया x का और y का FREEZING point जब इक्वल है, मतलब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी यानी पार्टिकल का नंबर इक्वल यानी मोल इक्वल है, काम इज ओवर, और मोल इक्वल करके मार दिए, एक सेकंड में निकल गया। तो ये चीज़ है। ऐसे ही आपको 2019 में ही ये ये क्वेश्चन पूछा था, ये भी आपको डायरेक्ट कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, सिंपल है, ठीक है ना। ये मिल्क दो बार लिखा गया लगता है, एक बार होगा। The freezing point of a diluted milk sample is found to be minus two, minus point two degree C. अब डाइल्यूटेड मिल्क सैंपल है, माने एक दूध होगा बढ़िया साफ सुथरा, उसमें पानी मिला दिया गया तो इतना आ गया उसका, और जब पानी नहीं मिलाया गया शुद्ध दूध है तो इतना है। तो इसमें और इसमें देखिए तो कितना का अंतर है, इसमें और इसमें देखिए तो कितना का अंतर है, माइनस पॉइंट फाइव डिग्री सी और ये माइनस पॉइंट टू डिग्री सी, देख लीजिए कितना का अंतर है, पॉइंट थ्री का अंतर है ना। ये बिना पानी का है, pure for pure milk, pure milk का है, शुद्ध पानी, शुद्ध दूध का है इतना, और इसमें पानी जब मिलाया तो इतना हो गया, तो कितना हो गया पॉइंट थ्री का अंतर, यानी थ्री पानी, थ्री कप पानी मिलाया गया होगा। और टोटल डिफरेंस इसका फाइव का मान लीजिए तो दो, उम, दूध रहा होगा, तो three cups of water in two cups of pure milk.
हो गया शॉर्ट में। तो ये चीज़ें जो है आपको ध्यान रखनी होगी। पॉइंट फाइव का मतलब हो गया आपको माइनस पॉइंट फाइव का मतलब जीरो से पॉइंट फाइव तक, यानी कि जीरो से पॉइंट फाइव तक यानी point one, point two, point three, point four, point five. Total अंतर कितना का? पाँच का है ना। तो टोटल दूध पाँच मान लीजिए, पाँच में आप जो है दूध टोटल पाँच हो गया यहाँ से यहाँ तक। अब पाँच में आपको क्या करना है, तीन का घटेगा तो इसके लिए आपको थ्री कप क्या मिला देना होगा, वाटर। तो three cups water and two cups pure milk. तो ये आंसर आपका सही हो जाएगा। इस तरह से आपका ये क्वेश्चन बन जाता है। इस तरह के क्वेश्चन जब भी बनाने हो तो ये तरीका आप लगाओगे, ठीक है, ओके। देखिए अब ये क्वेश्चन, ये सब एग्जाम्स में आए हैं, डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स में, इनमें सब DEPRESSION इन FREEZING point से रिलेटेड क्वेश्चन है। अच्छा ये बताइए, डेल्टा टी एफ यानी DEPRESSION इन FREEZING point आपको मैंने पढ़ा रखा है, इसका संबंध किससे है भाई? तो इसका संबंध इज इक्वल टू, इसका फॉर्मूला होता है Kf इंटू मोलालिटी, मोलालिटी होता है, है ना, Kf इंटू मोलालिटी होता है। और मोलालिटी क्या होता है? Number of moles of solute पर केजी ऑफ सॉल्वेंट, ठीक है ना, यानी कि नंबर ऑफ मोल पे डिपेंड करता है, यानी नंबर ऑफ पार्टिकल पे डिपेंड करता है। Delta T F number of particle पे डिपेंड करता है, यानी नंबर ऑफ मोल पे डिपेंड करता है, यानी मोल जितने ज़्यादे उतने बड़ा डेल्टा टी एफ। और डेल्टा टी एफ जब बड़ा होगा तो इसका मतलब क्या हुआ, DEPRESSION इन FREEZING point ज़्यादा होगा, यानी DEPRESSION ज़्यादा होगा। DEPRESSION ज़्यादा होगा तो FREEZING point क्या हो जाएगी, लोएस्ट। जैसे मान लीजिए कि डेल्टा टी एफ आपका टू आ गया तो इसका DEPRESSION इन पानी के सॉल्यूशन में टू आ गया तो FREEZING point इसका माइनस टू डिग्री होगा। और किसी का डेल्टा टी एफ थ्री आ गया तो उसका DEPRESSION in FREEZING point minus three degree C होगा। और किसी का डेल्टा टी एफ फोर आ गया तो उसका DEPRESSION in FREEZING point minus four degree C होगा। समझ रहे हैं ना? तो यानी डेल्टा टी एफ जिसका बड़ा उसका FREEZING point मिनिमम। अब पूछा जाएगा कि किसका FREEZING point मिनिमम होगा, तो जिसका डेल्टा टी एफ बड़ा होगा उसका FREEZING point मिनिमम होगा, जिसका डेल्टा टी एफ छोटा होगा उसका FREEZING point मैक्सिमम होगा।
ठीक, तो FREEZING POINT ये दो तरह के क्वेश्चन आते हैं, FREEZING POINT किसका हाईएस्ट है और किसका लोएस्ट है। तो इसमें FREEZING POINT लोएस्ट किसका, जिसका डेल्टा टी एफ यानी कि DEPRESSION in FREEZING POINT बड़ा होगा उसका FREEZING POINT लोएस्ट होगा, और जिसका डेल्टा टी एफ यानी DEPRESSION in FREEZING POINT छोटा होगा उसका FREEZING POINT हाईएस्ट होगा। तो आप याद कीजिए, आप ध्यान दीजिए यहाँ क्वेश्चन पर, the FREEZING POINT of equimolal, equimolal aqueous solution will be highest for, यहाँ क्वेश्चन क्या है, हाईएस्ट फॉर। और यहाँ देखिए, which of the following point one M aqueous solution will have the lowest FREEZING POINT। देख लीजिए, यहाँ लोएस्ट, यहाँ हाईएस्ट, यहाँ लोएस्ट, यहाँ हाईएस्ट, यानी लोएस्ट FREEZING POINT। तो लोएस्ट FREEZING POINT बताइए, इत-, इसी तीनों में बताइए ना आप, क्या होना है, माइनस फोर डिग्री सी लोएस्ट है तो इसका DEPRESSION in FREEZING POINT क्या है, हाईएस्ट है। जब लोएस्ट FREEZING POINT है तो DEPRESSION in FREEZING POINT highest है। तो DEPRESSION in FREEZING POINT highest कब होगा, जब पार्टिकल का नंबर ज़्यादा होगा। तो जब पार्टिकल का नंबर ज़्यादा होगा तो DEPRESSION in FREEZING POINT बड़ा होगा, तो FREEZING POINT उसका लोएस्ट होगा। यानी कि लोएस्ट FREEZING POINT के लिए आपको डेल्टा टी एफ क्या चाहिए, बड़ा चाहिए। और डेल्टा टी एफ कब बड़ा होगा, जब पार्टिकल का नंबर ज़्यादा होगा। अब खोजिए, सब में एक्वस, सबका कंसंट्रेशन सेम है, देख लीजिए पॉइंट वन एम है सबका कंसंट्रेशन, तो पता ये तो पार्टिकल का नंबर सबसे ज़्यादा इसमें किस में होगा। तो आप ये नहीं टूटेगा, ये नहीं टूटेगा, ये तो टूटेगा के टू एस ओ फोर, और कितनी पार्टिकल में टूटेगा ये आपको सोचना है। और ये तो टूटेगा एन ए सी एल, ये आपको सोचना है। ये नहीं टूटेगा तो इसका तो पार्टिकल कम हो जाएगा, ये भी नहीं टूटेगा तो इसका भी पार्टिकल कम हो जाएगा। ये टूटेगा लेकिन कितने पार्टिकल में, दो। ये टूटेगा तो दो ये और एक ये, कितना पार्टिकल में, तीन। तो सबसे ज़्यादा पार्टिकल कौन देगा, ये। तो इसका डेल्टा टी एफ बड़ा होगा तो इसका FREEZING POINT लोएस्ट होगा, तो इसका FREEZING POINT क्या हो जाएगा, लोएस्ट। तो FREEZING POINT ऐसे देखा जाता है, लोएस्ट। और हाईएस्ट किसका होगा, FREEZING POINT क्या चीज़, हाईएस्ट। तो अब हाईएस्ट का मतलब डेल्टा टी एफ क्या होना चाहिए, छोटा होना चाहिए ना, डेल्टा टी एफ छोटा होना चाहिए तभी तो हाईएस्ट होगा। इस तीनों FREEZING POINT में हाईएस्ट इसका है तो डेल्टा टी एफ इसका छोटा है, तो डेल्टा टी एफ छोटा है यानी DEPRESSION in FREEZING POINT छोटा है, यानी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी छोटा है, यानी पार्टिकल का नंबर छोटा है। अब आप सबसे कम पार्टिकल का नंबर जिसमें होगा उसको टिक मार दीजिए।
तो ये तो थोड़ा आयनिक कंपाउंड है तो ये तो टूट जाएगा, ये टूटेगा तो कुछ पार्टिकल देगा, ये भी टूटेगा, आयनिक टाइप का है तो ये भी पार्टिकल देगा। ये एकदम नहीं टूटेगा और ये थोड़ा थोड़ा टूटेगा, थोड़ा सा आयनिक कैरेक्टर यहाँ आ जाता है बाबू इसमें, ये प्लस ये माइनस। एनिलिनियम क्लोराइड है, एनिलिनियम क्लोराइड ऑर्गेनिक में हम लोग देखेंगे तो एनिलिनियम क्लोराइड है और इसमें थोड़ा सा आयनिक कैरेक्टर आ जाता है, ये थोड़ा थोड़ा टूटता है। और ये जब थोड़ा टूटता है ना, ये जब थोड़ा टूटता है तो पार्टिकल कुछ बढ़ जाएगी, पार्टिकल बढ़ जाएगी तो डेल्टा टी एफ बढ़ जाएगा, डेल्टा टी एफ बढ़ जाएगा तो FREEZING POINT लोएस्ट हो जाएगी, हाईएस्ट नहीं होगी। तो हाईएस्ट उसी में होगी जिसमें पार्टिकल का नंबर कम हो, जिसका टी डेल्टा टी एफ कम हो, उसमें FREEZING POINT हाईएस्ट होगी। तो फ्रीजिंग सबसे पार्टिकल का नंबर, ये भी टूटेगा, ये भी टूटेगा, ये भी टूटेगा, तो सब में पार्टिकल बढ़ेगा, ये नहीं टूटेगा तो इसमें पार्टिकल जितना डाले उतने रह जाएगा। जैसे सौ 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 सब में डाल दिया, डाला तो सौ के सौ रह गया इसमें, इसमें सौ के जगह हो सकता है एक सौ दस हो गया, इसमें सौ के जगह वन फिफ्टी हो गया, यहाँ सौ के जगह टू हंड्रेड हो गया, तो ये सब तो पार्टिकल बढ़ जाएगा, तो डेल्टा टी एफ बढ़ जाएगा, तो FREEZING POINT क्या हो जाएगी, लोएस्ट हो जाएगी, हाईएस्ट नहीं होगी। तो हाईएस्ट किस में होगी, इसमें होगी, ठीक है। और अब ये देखिए NEET 2017 में क्वेश्चन देखा गया, पूछा गया था। ये NEET 2017 में कहा गया कि if molality of the dilute solution is double, the value of molal DEPRESSION constant. तो भैया ये तो कांस्टेंट है, मोलालिटी के बदलने से क्या होगा, delta T F is equal to Kf into molality. तो मोलालिटी आप डबल कीजिए, ये तो वेरिएबल चीज़ है, ये है, ठीक है ना, ये इस पर कोई असर नहीं पड़ेगा, ये तो कांस्टेंट है, तो कांस्टेंट है तो ये अनचेंज रह जाएगा, it will be unchanged, it will be not change. NEET 2017 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। मोलालिटी Kf को नहीं अफेक्ट करती है, Kf का संबंध सीधे अपने सॉल्वेंट से होता है, प्योर सॉल्वेंट से होता है, उससे इसका संबंध है, समझ गए। तो ये रहा क्वेश्चन और ये रहा क्लास, और इस के बाद हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, ठीक है, और DEPRESSION in FREEZING POINT के क्वेश्चन के साथ, प्रॉब्लम्स के साथ, कुछ नए कॉन्सेप्ट एंटी फ्रीज सॉल्यूशन वगैरह के बाद। Okay, bye, see you again.